राजस्थान सरकार ने 25 अप्रेल को राजस्थान अध्यापक पात्रता परिक्षा करवाने का नियरने लिया है जिसको लेकर अब जैन समाज के लोगों में रोश बना हुआ है और लगातार परदशन कर रहे हैं इसी बीच जोदपूर में संकल्प जैन समाज के बैनर तले कई संगठनों के लोगों ने परदशन किया कलेक्टरेट के बाहर सभी लोग धरने पर बैठे और नारे बाजी करने लगे इस दोरन रीट की तारीख आगे बढ़ाने की मांग की गई और इसको लेकर मुख्यमंत्र पाहिए उसनीं रविवार भी और राजस्तान सरकार इंडिया सरकार वे बर्षों से चुट्री चली आ रही है लेकिन राजस्तान सरकानometer सरकार को परद्रral करने जूजय किए कर दिये जिसका समय हमारे को जब मालूम पड़ा उसका हमने राजस्तान सरकार को जापन भी दिया था लेकिन उसका कोई पर्थी उत्तर नहीं आया उसके बावजूद भी हमने राजस्तान जोद्पुर के आदरने मुख्यमंतिरी है असोगी गलोथ उनको पैचान होने के सबसे ज्यादा सबसे बड़ा पर्व हमारे यह है उस दिन अगर परिक्षा होगी तो हमारे बच्चे जो एक्जाम देने के लिए चले जाएंगे उनके अभी बावक उनके साथ चले जाएंगे और उनके जो टीचर्स हैं वो लोग भी वहां पर बीजी हो जाएंगे हर रीट की परिक्षा की जो है घृत की परिक्षा के बादी लोग जान कर बढकर करते हैं उसका हम दिल से वी रोत करते हैं दोड़ा सब से बigonist देट स्ट करने के लिए लेकिन उनके उनके इसको चेंच करने के लिए मना कर दिया। अगर यह मानने नहीं माननी जाएगी तो हमें आगे बैट करके, हम संस्तावाले बैट करके आगे कोई डिसिजिन लेंगे और बविशे में आने वाले सरकार को यह सोचना होगा कि जहन समाज अगर उसके साथ नहीं देगा तो उसकी क्या इस्तति होगी वो सरकार इसके बारे में विचार करें अप्रेल को महावीर जी की जनती है और उसी दिन रीट की परिक्षा भी होनी है और यही कारण है कि जैन धर्म के लोग तारिख को आगे बढ़ानी की मांग कर रही है जैन धर्म के लोगों का कहना है कि 25 अप्रेल को जैन समाज का सबसे बड़ा पर्व महावीर जैनती मनाई जाएगी इसी दिन राजस्थान अध्यापक पात्रता परिक्षा भी आयूजित की जा रही है जिसमें जैन समाज के कई परिक्षार्थी शामिल नहीं हो पाएंगी समीती की ओर से पहली भी इसको लेकर सरकार को ग्यापन सो पा गया था लेकिन अभी तक इस मामले में सरकार की ओर से कोई जवाब नहीं मिला अब देखने वाली बात ही ये रहेगी कि क्या राजस्थार्थी सरकार परिक्षा की तारिख को आगे बाढ़ाती है या फिर 25 तारिख को ही परिक्षा करवाई जाएगी पंजब के सी टीवी राजस्थान के लिए जोदपूर से जितेंद डूडी की रिपोर्ट